Hello friends, I am Tanvi and welcome to my channel tastewithease. तो आज मैं बनाने वाली हूँ ड्राई फ्रूट्स की खीर। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। यहाँ पे मैंने कढ़ाई लिया है जिसमें मैंने एक चम्मच देसी घी डाला है। अब डालेंगे डेढ़ कटोरी मखाने और इनको लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, हमारे जो मखाने हैं वो रोस्ट हो गए हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में मैं दो चम्मच देसी घी डालूंगी। अब यहाँ डाल रही हूँ मैं आधा कटोरी काजू, आधा कटोरी बादाम, आधा कटोरी किशमिश लिया है जिसे मैंने पहले धो लिया था और दो चम्मच पिस्ता लिया है जिसे कट कर लिया था। काजू बादाम को भी मैंने छोटा-छोटा कट कर लिया था। अब हम इन सबको एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे रोस्ट कर लेंगे। एक मिनट हो चुका है, अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब मैं डालूंगी तीन ग्लास दूध, केसर और मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे डाल रहे हैं आधा कटोरी चीनी। ये मखाने जो मैंने भूने थे इनको मैंने चार पीसेस में कट कर लिया है, ये हम दूध में डाल देंगे और इनको मिक्स कर लेंगे। अब इसी टाइम पे मैं सारे ड्राई फ्रूट्स भी डाल दूंगी दूध में और मिक्स कर लेंगे। हम अपनी खीर को आधे घंटे के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे ताकि ये अच्छे से गाढ़ी हो जाए। खीर को बीच-बीच में चलाते रहिएगा। और ये हमारी खीर का कलर कितना अच्छा आने लगा है। आधा घंटा हो चुका है, हमारी खीर बिल्कुल बनके रेडी हो चुकी है। गैस ऑफ कर देंगे और ये बिल्कुल तैयार है हमारी टेस्टी सी डिलीशियस खीर। ये खीर गर्म भी बहुत अच्छी लगती है। अगर आप फ्रिज में रख के खाना चाहें ठंडी ठंडी तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो अब इसको सर्व कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छी बनी थी, बहुत टेस्टी थी। तो आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको ये खीर कैसी लगी। अब नवरात्रे आ रहे हैं, शिवरात्रि आ रही है, तो आप इसको बनाइए, खाइए, खिलाइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। जल्दी मिलती हूँ इसी तरह की एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।